गुड डे एवरीवन, तो Rahul's Classes में आपका फिर से स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में class 10 rs aggarwal की टॉपिक पॉलिनोमियल्स के exercise 2c के क्वेश्चन नंबर 6 टू 10 को डिस्कस करेंगे, ठीक है। इसके पहले के वीडियोस मैंने अपलोड कर दिया है, जिसको आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स या फिर कमेंट बॉक्स में चेक कीजिए, वहां पे आपको उसका लिंक मिल जाएगा, ठीक है। तो हम लोग क्वेश्चन नंबर 6 से स्टार्ट करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 6 आपके पास यहाँ पे लग गया होगा, हम लोग क्वेश्चन पढ़ लेते हैं, उसके बाद इसको सॉल्व भी कर देंगे। देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है, 3 is a zero of the polynomial, मतलब एक कोई पॉलिनोमियल दिया गया है, ये two x square plus x plus k, और उसका एक जीरो क्या बोल रहा है, 3 बोल रहा है, सॉरी मैंने 2 बोल दिया शायद, तो 3 मेरा इसका एक जीरोज है। तो क्या करना है, यहाँ पे जो k दिख रही है इसकी वैल्यू को फाइंड करना है, ठीक है। तो फटाफट फाइंड कर लेते हैं। देखिए मेरे पास px है दिया गया, अब ये मेरे पास क्या बोल रहा है, जीरो, जीरो का मतलब क्या है, x का कोई एक वैल्यू है ये, ठीक है। देखिए अब जीरोस का मतलब क्या होता है कि x का वैसा वैल्यू जिसको इसमें रखने पे, एक्सप्रेशन में रखने पे ये पूरे टर्म को क्या कर दे, जीरो कर दे। ये जीरो का मतलब यही होता है, ठीक है। तो यहाँ लिखेंगे, यहाँ हम लोग क्या लिखेंगे, since since three is a three is a zero of zero of क्या, given polynomial, zero of given polynomial, ठीक है। गिवन गिवन पॉलिनोमियल आपको पूरा लिखना है एक्सप्रेशन, तो पूरा लिख सकते हैं, ठीक है। इसीलिए हेंस, हेंस क्या हो जाएगा, देखिए x के बदले कितना रखेंगे, 3 रखेंगे, तो इस पूरे टर्म का वैल्यू कितना हो जाना चाहिए, जीरो हो जाना चाहिए, ठीक है। तो p of polynomial of zero, sorry यहाँ पे पॉलिनोमियल ऑफ क्या, 3 इक्वल टू क्या हो जाएगा मेरे पास, जीरो हो जाएगा। मतलब x के जगह अगर हम लोग 3 रख देंगे तो इस पूरे एक्सप्रेशन का वैल्यू कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो आइए फटाफट रख देते हैं। देखिए 2 है मेरे पास, तो बड़े ही प्यार से 2 रहने दीजिए। x, x के बदले कितना पुट करेंगे, 3, तो यहाँ पे 3 पुट कर लीजिए और इसका क्या करेंगे, स्क्वायर, देखिए स्क्वायर लगा हुआ है और उसके बाद प्लस साइन है, प्लस दे देंगे, फिर से x के बदले फिर से 3 पुट कर देंगे, प्लस है और k है, इक्वल टू कितना कर देंगे, जीरो कर देंगे और इसी k की वैल्यू को फाइंड करना है। चलिए फटाफट फाइंड कर देते हैं। देखिए यहाँ पे कितना आ जाएगा, 3 का स्क्वायर 9 हो जाएगा, नाइन टू ज़ा एटीन, तो यहाँ पे हम लोग क्या लिख लेंगे, 18 कर लेंगे, प्लस का साइन है प्लस दे देंगे, यहाँ पे 3 है तो 3 लिख देंगे, प्लस का साइन है फिर से प्लस दे देंगे और k इक्वल टू जीरो कर देंगे। यहाँ से देखा जाए तो कितना आ जाएगा मेरे पास, ये आ जाएगा 21 plus k equal to zero आ जाएगा। और हम लोग k का वैल्यू अगर निकालना चाहें तो k कितना आ जाएगा मेरे पास, ये 21 प्लस में है तो उधर जाके क्या हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा, तो माइनस ट्वेंटी वन इसका आंसर हो जाएगा k का वैल्यू, ठीक है। स्क्रीनशॉट लेना है तो आप यहाँ से ले सकते हैं। हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करेंगे। क्वेश्चन नंबर 7 को डिस्कस कर रहे हैं, इसमें भी वही करना है। मेरे पास कोई एक्सप्रेशन दिया गया है और माइनस फोर इसका एक जीरोज है, तो क्या करना है, ये जो k दिख रहा है उसकी वैल्यू को फाइंड करना है। क्वेश्चन आप लोग पढ़ सकते हैं ऐसे, ठीक है। तो कुछ नहीं, पिछले जैसा ही है क्वेश्चन, तो वैसे ही हम लोग बना देंगे, ठीक है। तो बस यहाँ पे लिखना है, जीरोस का मतलब तो आपको पता चल गया होगा कि x का वैसा वैल्यू जिसमें इस एक्सप्रेशन में रखने में रखने पे क्या हो जाए, पूरे एक्सप्रेशन को क्या कर दे, जीरो कर दे, उसको हम लोग जीरोस कहते हैं, ठीक है। तो बस यहाँ पे हम लोग लिख देंगे लैंग्वेज में सिंस, सिंस क्या, minus four is a zero of zero of क्या, of the given polynomial, ठीक है, गिवन पॉलिनोमियल, ठीक है, लिख लीजिएगा। तो इसका मतलब क्या है, p of मतलब ये पॉलिनोमियल ऑफ कितना, x के जगह कितना रखेंगे, तो x के जगह अगर माइनस फोर रख देंगे तो ये पूरे एक्सप्रेशन का जीरो किसके इक्वल हो जाएगा, जीरो के इक्वल हो जाएगा। अब कुछ नहीं कीजिए, जहां जहां x दिख रहा है वहां वहां आप माइनस फोर पुट कर दीजिए और जीरो के इक्वल कर दीजिए। यहाँ से टू मतलब k का वैल्यू हम लोग फाइंड कर लेंगे। चलिए फाइंड करते हैं। यहाँ पे मेरे पास क्या है, एक्स स्क्वायर मतलब माइनस फोर का क्या है, माइनस फोर का क्या कर लेंगे, स्क्वायर कर लेंगे, माइनस साइन है माइनस दे देंगे। फिर से क्या है, x है मतलब x का वैल्यू कितना रख रहे हैं, माइनस फोर रख रहे हैं, तो यहाँ पे रख लेंगे। फिर से माइनस साइन है, माइनस देखिएगा। अब कितना है मेरे पास, टू के, टू के प्लस टू और इक्वल टू कितना कर देंगे, जीरो कर देंगे, ठीक है। यहाँ से कुछ सॉल्व कर देते हैं। देखिए माइनस का स्क्वायर सबसे पहले कितना हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, माइनस इंटू माइनस प्लस, और फोर का स्क्वायर कितना हो जाएगा, सिक्सटीन हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग सिक्सटीन रख लेते हैं। देखिए यहाँ पे माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो यहाँ पे प्लस कर लेंगे, फोर कर लेंगे, ठीक है। अब यहाँ क्या है, ब्रैकेट में है और यहाँ पे माइनस है, तो ब्रैकेट खोलेंगे तो अंदर का साइन क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। तो ये कितना आ जाएगा, माइनस टू के आ जाएगा, और ये कितना आ जाएगा मेरे पास, प्लस का माइनस हो जाएगा, यहाँ से टू कर लेंगे, इक्वल टू जीरो कर लेंगे। अब यहाँ से सॉल्व कीजिए और एक्स का मतलब के का वैल्यू निकाल लीजिए। देखिए सिक्सटीन प्लस फोर कितना, ट्वेंटी, ट्वेंटी में से टू को सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, कितना आ जाएगा मेरे पास, एटीन आ जाएगा, ठीक है। तो एटीन माइनस कितना, टू के इक्वल टू जीरो। अब या तो टू के को उधर कर दीजिए या फिर एटीन को उधर कर दीजिए, हम लोग को के की वैल्यू से मतलब है, ठीक है। तो हम लोग एटीन को ही उधर कर रहे हैं। देखिए यहाँ पे कितना आ जाएगा, माइनस टू के इक्वल टू, ये प्लस में है मेरे पास, यहाँ पे देखिए कुछ नहीं मतलब प्लस में होता है, तो उधर जाके मेरे पास कितना आ जाएगा, माइनस एटीन आ जाएगा। इस माइनस से इस माइनस को कैंसिल कर देंगे और k का वैल्यू अगर निकालना चाहें तो मेरे पास कितना आ जाएगा, इधर एटीन तो है, यहाँ टू मल्टीप्लाइड में है, तो इधर आके क्या आ जाएगा मेरे पास, डिवाइड में हो जाएगा। इसको कट कीजिएगा तो नाइन आ जाएगा, मतलब k equal to कितना आ जाएगा, नाइन आ जाएगा। अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना तो यहाँ से ले सकते हैं। हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करेंगे। क्वेश्चन नंबर एट को देख रहे हैं, पिछले जैसा ही क्वेश्चन है, तो पहले एक बार हम लोग क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। देखिए क्या लिखा गया है, if one is a zero of polynomial, ये मेरे पास पॉलिनोमियल का एक्सप्रेशन दिया गया है और वन इसके बारे में क्या बोला गया है कि इसका एक जीरोस है। तो हम लोग को फाइंड क्या करना है, यहाँ जो ए दिख रहा है इसकी वैल्यू को फाइंड करना है, तो फटाफट फाइंड कर लेते हैं। जीरोस का मतलब आपको पता चल गया होगा, जीरो का मतलब होता है x का वैसा वैल्यू जिसमें इस एक्सप्रेशन में रखने पे पूरे वैल्यू मतलब पूरे एक्सप्रेशन को क्या कर दे, जीरो के इक्वल कर दे, उसको हम लोग हम लोग क्या कहते हैं, जीरोस कहते हैं। तो बस कुछ नहीं करेंगे हम लोग, x equal to one put करेंगे और इस पूरे एक्सप्रेशन को जीरो के इक्वल करके हम लोग a का वैल्यू फाइंड कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए फाइंड करते हैं। यहाँ लिखेंगे, क्या लिख लेंगे, since since one is a zero of zero of गिवन पॉलिनोमियल, ठीक है, गिवन क्या पॉलिनोमियल, ठीक है, पॉलिनोमियल यहाँ पे पूरा लिख लीजिएगा। तो हम लोग क्या लिख सकते हैं, P of polynomial of one, one x के जगह कितना रखेंगे, वन रखेंगे, तो ये पूरे एक्सप्रेशन का वैल्यू कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि वन एक जीरो है, जीरो है, ठीक है। तो बस कुछ नहीं कीजिए, वन एक्स के बदले वन पुट कर दीजिए और हम लोग ए का वैल्यू फाइंड कर लेंगे। देखिए सबसे पहले ए है तो यहाँ पे ए ऐसे ही छोड़ दीजिए, वन सॉरी एक्स, एक्स के बदले कितना रखेंगे, वन रखेंगे, और इसका क्या करना, स्क्वायर कर देना, तो यहाँ पे स्क्वायर कर दीजिए, माइनस साइन है माइनस दे दीजिए, थ्री है तो थ्री रख देंगे, और यहाँ पे a minus one है तो यहाँ पे a minus one कुछ छूट रहा है क्या, कुछ छूट रहा है क्या, जी हाँ छूट रहा है, यहाँ पे x होगा, ठीक है, a minus one और यहाँ पे x के बदले फिर से क्या कर लेंगे हम लोग, वन कर लेंगे, ठीक है, माइनस वन इक्वल टू कितना कर लेंगे, जीरो कर देंगे। अब यहाँ से हम लोग a का वैल्यू आसानी से फाइंड करते हैं। चलिए a इंटू वन का स्क्वायर कितना, वन ही, तो a into one कितना, a हो जाएगा, माइनस का साइन है माइनस दे दीजिए। अब सबसे पहले थ्री इंटू वन कीजिएगा तो कितना आ जाएगा, थ्री ही आ जाएगा, तो यहाँ पे वन नहीं भी लिखिए तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब थ्री इंटू ए करेंगे तो कितना आ जाएगा मेरे पास, थ्री ए आ जाएगा, ठीक है। अब ये माइनस ये माइनस ब्रैकेट खोल रहे हैं तो माइनस का क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो यहाँ पे प्लस दे दीजिए। अब थ्री इंटू वन कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, और यहाँ पे माइनस वन पहले से है तो इसको लिख दीजिए और जीरो के इक्वल कर दीजिए। अब यहाँ से क्या कर सकते हैं हम लोग, आसानी से ए की वैल्यू को फाइंड कर सकते हैं। देखिए ए में से थ्री ए को सब्ट्रैक्ट कीजिएगा तो मेरे पास कितना आ जाएगा, माइनस टू ए आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे प्लस का साइन है, यहाँ पे देखिए थ्री माइनस वन कितना, टू, मतलब प्लस टू हो जाएगा, इक्वल टू जीरो कर लेंगे। अब यहाँ से ए का वैल्यू आसानी से हम लोग निकाल सकते हैं, minus two A equal to इसको उधर कीजिए तो माइनस टू हो जाएगा, और यहाँ से ये माइनस ये माइनस कट जाएगा और ए इक्वल टू कितना आ जाएगा, टू बाई टू, और इसको कट कर दीजिए तो मेरे पास वन आ जाएगा। तो ठीक है, आपको समझ में आएगा कि कैसे आया है। यहाँ से अगर स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो आप यहाँ से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करेंगे। क्वेश्चन नंबर नाइन को डिस्कस कर रहे हैं। इसमें सबसे पहले क्वेश्चन पढ़ लेते हैं और आसानी से इस क्वेश्चन को भी बना डालेंगे, ठीक है। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, if minus two is a zero of polynomial, मेरे पास ये पॉलिनोमियल दिया गया three x square plus four x plus two k, और इसका एक जीरो दिया गया कितना, माइनस टू, और बोल क्या रहा है यहाँ जो के दिख रहा है इसकी वैल्यू को फाइंड करना है, ठीक है। तो जीरो का मतलब अब आप जान चुके होंगे, तो बस लिख देना है since since minus two is a is a zero of zero of given क्या, गिवन पॉलिनोमियल, ठीक है, गिवन पॉलिनोमियल, ठीक है। अब हम लोग जान चुके हैं कि माइनस टू क्या है, गिवन पॉलिनोमियल का एक जीरो है। इसका मतलब क्या कि x के बदले अगर हम लोग माइनस टू रखें तो ये पूरे टर्म को क्या कर देगा, जीरो के इक्वल कर देगा, ठीक है। तो यहाँ से लिखना चाहें तो पॉलिनोमियल ऑफ कितना, x के बदले अब कितना रखेंगे, माइनस टू रखेंगे, तो इसका वैल्यू कितना आ जाएगा, जीरो के इक्वल आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ रख दिए, अब कुछ नहीं कीजिए, x के बदले माइनस टू सब जगह पुट कर दीजिए और k का वैल्यू फाइंड कर लीजिए। चलिए तो फाइंड करते देखिए यहाँ पे थ्री है तो यहाँ पे थ्री लिख लीजिए और x, x के बदले कितना रखना है मेरे पास, माइनस टू रखना है, ठीक है। तो माइनस टू रख देंगे और इसका स्क्वायर कर लेंगे, प्लस साइन है प्लस दे दीजिए, फोर है फोर कर लेंगे, x, x के बदले फिर से कितना, माइनस टू, तो माइनस टू कर लीजिए, प्लस टू के, प्लस क्या कर लेंगे, टू के कर लेंगे, यहाँ से के की वैल्यू को फाइंड कर लेंगे। चलिए सॉल्व करते हैं फटाफट। देखिए माइनस का स्क्वायर करेंगे तो सबसे पहले प्लस हो जाएगा, टू का स्क्वायर कीजिएगा फोर हो जाएगा, फोर को थ्री से मल्टीप्लाई कीजिएगा कितना आ जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा, तो यहाँ से ट्वेल्व लिख लेंगे, प्लस का साइन है यहाँ पे प्लस रहने दीजिए अभी, प्लस और माइनस, देखिए यहाँ पे प्लस है और ये माइनस है, कितना आ जाएगा मेरे पास, माइनस हो जाएगा क्या, तो यहाँ से माइनस कर देंगे, फोर इंटू टू एट कर लेंगे, ठीक है, प्लस टू के कर लेंगे इक्वल टू जीरो कर लेंगे। अब यहाँ से के का वैल्यू आसानी से हम लोग फाइंड कर सकते हैं। देखिए ट्वेल्व माइनस एट कितना, फोर हो जाएगा, four plus two k equal to zero. अब के का वैल्यू नहीं, नहीं निकाल सकते हैं क्या, यहाँ से टू के इक्वल टू कितना कर लेंगे, टू के इक्वल टू ये फोर को उधर करेंगे तो ये माइनस फोर चला जाएगा। अब टू को नीचे कर दीजिए, टू को नीचे कर दीजिए तो माइनस फोर बाई टू, इसको कट कीजिए तो माइनस टू आंसर आ जाएगा, ठीक है। स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो आप यहाँ से ले सकते हैं। हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करेंगे। क्वेश्चन नंबर टेन और इस वीडियो के लास्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं। देखिए इसमें क्वेश्चन आप पढ़ सकते हैं, फाइंड क्या करना है, ये जो पॉलिनोमियल दिया गया है इसके जीरोस को फाइंड करना है, जैसे आपने question number one to twelve exercise two में किया था। बस कुछ नहीं करेंगे, उसी तरीके से हम लोग इसको भी क्या करेंगे, सॉल्व कर देंगे। इसमें भी सबसे पहला काम क्या करना होता है कि यहाँ जो ये टर्म दिख रहा है इसको क्या करते हैं, इससे मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे पास कितना दिख रहा है, माइनस सिक्स दिख रहा है, और माइनस सिक्स को कितने से करेंगे, एक्स स्क्वायर से कर देंगे मल्टीप्लाई, ठीक है, ऐसा कर दिए। अब हम लोग जानते हैं कि इसको कुछ ऐसा स्प्लिट करना है कि मल्टीप्लाई करने पे माइनस सिक्स आए और ऐड या सब्ट्रैक्ट करने पे कितना आए मेरे पास, माइनस वन एक्स आए, ठीक है। तो कुछ नहीं करेंगे, देखिए करते हैं कैसे कैसे करेंगे। देखिए इसको सबसे पहले वन इंटू सिक्स लिख सकते हैं, ठीक है, और क्या लिख सकते हैं, टू इंटू थ्री लिख सकते हैं, और आगे बढ़िएगा तो फिर से रिपीट हो जाएगा थ्री इंटू टू, मतलब सेम चीज आने वाला है, तो बस यहीं पे छोड़ देंगे। अब ऐड मतलब मल्टीप्लाई करेंगे तो इतना ही आएगा क्योंकि इसी से स्प्लिट करके बनाया है। अब ऐड या सब्ट्रैक्ट करके देख लेते हैं, इसको सिक्स और वन को कभी भी ऐड कीजिएगा या सब्ट्रैक्ट कीजिएगा तो माइनस वन तो कभी नहीं आने वाला, ठीक है, तो इसको काट दीजिए, ठीक है। अब टू और थ्री सब्ट्रैक्ट कीजिएगा तो वन तो आ जाएगा, लेकिन हम लोग को कितना लाना है, माइनस लाना है, तो टू को पॉजिटिव रहने दीजिए, थ्री में माइनस का साइन लगा दीजिए और दोनों तरफ क्या कर दीजिए, एक्स लगा दीजिए। Two x minus three x, मेरे पास माइनस एक्स भी आ गया, और इन दोनों को मल्टीप्लाई कीजिए, यहाँ पे प्लस माइनस माइनस भी हो गया, थ्री इंटू टू सिक्स भी हो गया, एक्स इंटू एक्स एक्स स्क्वायर भी हो गया, ठीक है। तो मतलब इसके बदले हम लोग अब इस वैल्यू को पुट करेंगे, ठीक है। तो चलिए पुट करते हैं। यहाँ पे हम लोग पुट कर रहे हैं, देखिए एक्स स्क्वायर है तो एक्स स्क्वायर छोड़ दीजिए, माइनस एक्स के बदले कितना रखेंगे, ये मेरे पास plus two x minus three x है, तो यहाँ पे वही चीज हम लोग रख देंगे, ठीक है। यहाँ पे यही चीज को हम लोग ऐसे सजा देंगे, इसके बदले ये लिख दिए। अब मेरे पास माइनस सिक्स है तो इसको ऐसे ही छोड़ देंगे, ठीक है। अब दोनों में से क्या करेंगे, कॉमन लेंगे। तो कॉमन देखिए यहाँ पे मेरे पास दोनों में से एक्स कॉमन दिख रहा है तो एक्स कॉमन ले लेंगे। एक्स स्क्वायर से एक्स को कॉमन ले लिए तो मेरे पास कितना आ जाएगा, एक्स आ जाएगा, प्लस साइन है प्लस दे दीजिए। टू एक्स से एक्स को कॉमन ले लिए तो मेरे पास टू बच जाएगा क्या, तो यहाँ से टू लिख दिए, ठीक है। माइनस साइन है तो माइनस कॉमन ले लीजिए, मतलब यहाँ ले लीजिए, दोनों से देखिए थ्री आपको कॉमन दिख रहा होगा तो थ्री कॉमन ले लीजिए। अब यहाँ से थ्री एक्स में से थ्री को कॉमन ले लिए तो मेरे पास एक्स बच जाएगा, माइनस साइन है और यहाँ पे माइनस निकाल चुके हैं और ब्रैकेट दे तो यहाँ साइन क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा, ठीक है। प्लस और सिक्स में से थ्री को कॉमन ले लिए तो टू आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ देखिए ये और ये दोनों कॉमन दिख रहा है तो इन दोनों को बड़े ही प्यार से क्या करेंगे हम लोग, कॉमन निकाल लेंगे, ठीक है। यहाँ कॉमन निकाल लिए तो अब यहाँ देखिए इस पूरे टर्म में से इसको कॉमन निकाल लिए तो मेरे पास x बच जाएगा क्या, तो x लिख देंगे। अब यहाँ पे आ जाइए, माइनस साइन है, इस पूरे टर्म में से ये कॉमन ले लिए तो थ्री बच जाएगा क्या, तो थ्री लिख देंगे, ठीक है। अब हम लोग को फाइंड करना है जीरोस, तो बस कुछ नहीं करेंगे, लिखेंगे for for zeros, zeros zeros मतलब क्या होता है कि x का वैसा वैल्यू जो पूरे टर्म को क्या कर दे, जीरो कर दे, ठीक है। और एफ एक्स ये है मेरा और इसी को स्प्लिट करके हम लोग ये लाए हैं, मतलब इसके इक्वल टू हम लोग जीरो लिख सकते हैं, ठीक है। तो बड़े ही प्यार से लिखते हैं, देखिए x प्लस टू और यहाँ पे क्या है x minus three equal to क्या है, जीरो है। दोनों को अलग अलग जीरो के इक्वल कर दीजिए, x का वैल्यू आ जाएगा, ठीक है। x plus two equal to zero और यहाँ पे x minus three equal to zero, ठीक है। यहाँ से निकालना चाहें तो इसको उधर कर दीजिए तो यहाँ प्लस में तो ये माइनस में आ जाएगा, यहाँ से उसको उधर कीजिएगा तो ये कितना आ जाएगा, प्लस में आ जाएगा, ठीक है। मतलब एक जीरो थ्री आया और दूसरा जीरो माइनस टू आया, ठीक है। आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो यहाँ से ले सकते हैं। हम लोग थैंक यू स्लाइड की तरफ मूव करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपका थैंक यू स्लाइड आ चुका है। अगर आपको कहीं प्रॉब्लम होती है, समस्या होती है या किसी क्वेश्चन में आप फंसते हो तो यहाँ पे मेरा इंस्टा आईडी दिया गया है, आप यहाँ पे मुझे फॉलो कीजिए, आप मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं। या अगर आप इंस्टा पे नहीं हो तो नीचे आप कमेंट में भी आप कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो पढ़ते रहिए, खेलते रहिए और मुस्कुराइए भी। Thanks friends, have a nice day, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।